बादसों के एक ब्रेगिंग यूसी कर लेंगे एक बहुत बड़ी खबर आ रही है उत्राखन के उत्तरकाशी में बन रहे है टनल का हिस्सा टूट गया है जिसमें 50 मजदूरों के फसने के आशंका जताई जा रही है और स्रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जा रही है आपको ब लगबग 50 मजदूरों के फसे होने की जानकारी है आला कि जो लेटिस अपडेट है उसके मताबिक अभी तक जो मजदूर है वो सही सलामत है सुरक्षित है लेकिन फिर भी रहत और बचाओ का काम लगातार जा रही है कोशिश की जा रही है कि जल से जल मलबे को हटा दिया ज लगबग 50 मजदूरों के फसे होने की जानकारी है प्रियंका अभी तक की अपडेट यही कह रही है कि यह मजदूर सुरक्षित है कोई अपडेट इस बारे में देखिए फिलाल सबसे पहली प्रियाइटी प्रिसार्शिंग की यही है कि इन मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकलना है और उसी के लिए ऑक्सिजन पाइपस और भी टानल के अंदर डाली गई है ताकि ऑक्सिजन की कमी से कोई दुरगटता ना हो अभी तक जो जो है वो टनल के अंदर मौझूद है जिसके जिये रेस्की ऑपरेशन चल रहा है इस्डियारफ, SDRF की टी में मौझूद है, DMSB तमाम लोग वहां पर मौझूद है और उत्तरकाशी की यह जगह है जहां सिलक्यारा गाउन से लेकर डांडल गाउन तक के बीच में जो टनल बन रही थी, उसमें यहादसा हुआ है, जी अगरेशन चीके प्रेंका लोटेंगे आपके पास, लेकिन फिलाल एक बार फिर से हमाई दर्शूद खबर बता दें, उत्तरकाशी में बन रहा है टनल का हिस्सा ठूटा है, 50 मजदूरों के फसे होने की आशंका जताई जा रही है, SDRF और NDRF की टीमें मौके पर पहुँच गई हैं और रस्क्यू किया जा रहा है, साथ-साथ उत्तरकाशी के SP भी मौके पर मौदूद है, और जैसा कि हमारी सयोगी प्रेंका भी बता रही थी, कि किसी भी तरीके से टनल के अंदर, ऑक्सिजम की कमी से किसी की मौत ना हो कोई हाथसा ना हो, इसको लेकर बकाइदा खासा खयाल रखा जा रहा है, लेकिन तस्वीरे यह उस वक्ती है, जबकि रस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है, रात में यह मौदूर गए थे, लगबग 170 से 175 की संख्या बताई जा रही है, तनल के अंदर मौदूरों के अंकारी यह मिल रही है कि 50 मजदूर ऐसे हैं जो कि अब भी फसे हो सकते हैं और उनके रस्क्यू का काम लगातार जारी है